अब आप सिर्फ पचास रुपए देकर अपना प्लास्टिक का Aadhar card मंगवा सकते हैं, चाहे उसमें आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हो या फिर ना हो। और ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अपना Aadhar card मंगवा सकते हैं, बल्कि आप अपने फैमिली मेंबर्स में से किसी के भी Aadhar card को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। और इसका सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि ये प्लास्टिक का Aadhar card होता है, जो पीवीसी कार्ड बोला जाता है, ये ना तो टूटेगा और ना ही कभी गलेगा। जैसे हमारा नॉर्मल Aadhar card होता है जिसको हम प्रिंट आउट करा के निकालते हैं, उसके बाद लेमिनेशन वगैरह कराते हैं, तो कई बार जो है वो फट जाता है या फिर ऐसे करके मुरझा जाता है, लेमिनेशन वगैरह उतर जाती है। इससे बचने के लिए आप पीवीसी कार्ड को ऑर्डर कर सकते हैं और इसके लिए सिर्फ आपको पचास रुपए पेमेंट करना होता है एक Aadhar card के लिए। अगर आपके फैमिली मेंबर में पांच लोग हैं तो आपको दो सौ पचास रुपए देने होंगे इन पांचों के pvc Aadhar card को ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए। और साथ ही यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर का रजिस्टर्ड होना भी जरूरी नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करने वाला हूं कि किस तरह से आप एटीएम की तरह ही अपने Aadhar card को बनवा सकते हैं और इसका प्रोसेस पूरा क्या है, इसको जानने के लिए वीडियो पर बने रहिए। मैं हूं Muhd. Husain और आप देख रहे हैं TecHelper Husain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, इससे हमारी आने वाली इसी तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए सिंपली आपको आ जाना है किसी भी ब्राउजर में और वहां पे आपको सर्च करना है UIDAI और उसके बाद पहले ही वेबसाइट आती है uidai.gov.in की, जो कि Aadhar card की Official website है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ गेट आधार वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है Order Aadhar PVC card, आपको सिंपली इस पर टैप करना है। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ आपसे लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है, login with Aadhaar and OTP. तो सिंपली आप यहाँ लॉगिन पर क्लिक करते होंगे, आपको यहाँ आधार के लिए बोला जा रहा है, आप यहाँ पे अपना Aadhar Number मेंशन करेंगे, यहाँ पे अपना ओटीपी, यहाँ पर अपना कैप्चा मेंशन करेंगे और उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। फिर जो ओटीपी आएगा वो आपको यहाँ पे फिल करना होता है, उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन कर पाते हैं। अब यहाँ पे सबसे बड़ा मसला ये आता है कि जिन लोगों का मोबाइल नंबर उनके Aadhar card के साथ में अटैच नहीं है, लिंक नहीं है, उनको ओटीपी नहीं जाता, क्योंकि यहां से ओटीपी जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर। तो अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक है आपके Aadhar card के साथ, तो पहले वाले ऑप्शन पे आप आकर यहां से अपना Aadhar Number मेंशन करिए, कैप्चा डालिए, सेंड ओटीपी पे क्लिक करिए और उसके बाद आप यहां से लॉगिन होइए और उसके बाद अपने Aadhar card को आप यहां पे ऑर्डर करिए, जो pvc Aadhar card है। लेकिन अगर आपको जो मोबाइल नंबर है वो लिंक नहीं है Aadhar card के साथ और आप चाहते हैं कि मेरा पीवीसी कार्ड आए, तो आपको यहां पे नहीं आना, बल्कि स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद में आपको यहां पर भी एक ऑप्शन मिलेगा, आप और स्क्रॉल करिए Order Aadhar PVC card करके, सिंपली आपको यहां क्लिक करना है, बस इतना सा फर्क है। और उसके बाद आप यहां से इसको स्क्रॉल करेंगे, यहां पे आप अपना Aadhar Number डालेंगे, उसके बाद यहां पे आप अपना कैप्चा डालेंगे और यहां पर आपको ये मेंशन करना है कि जो आपका मोबाइल नंबर है वो रजिस्टर्ड है या नहीं है। जब नहीं है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद कोई भी एक मोबाइल नंबर, कोई सा भी जो लिंक ना भी हो, अपना हो, फ्रेंड्स का हो, फैमिली मेंबर का हो, किसी का भी आप यहाँ पे डाल लेंगे और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद जो ओटीपी आएगा उसको आपको यहीं पे फिल करना है। मैं आपको बता देता हूं, पहले इसको पूरे को फिल कर लेते हैं एक बार। अब सारी डिटेल्स हमने यहाँ पे फिल कर दी हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे ओटीपी फिल कर दिया है जो हमारे एक दूसरे मोबाइल नंबर पर आया है। और उसके बाद हमने यहाँ पे इसको जो है टर्म्स को एक्सेप्ट करना है, उसके बाद यहाँ से क्लोज करना है और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आ जाता है due to privacy reasons demographic data for the Aadhaar number can not be disclosed at the state, तो आपको सिंपली यहाँ ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है पेमेंट करने के लिए, तो यहाँ पे आपको बता रहा है ये कि your request has been registered with S R number इतना और please use this number of the order tracking and correspondence with UIDAI, यानी ये एस आर नंबर है आपका और इसी से आप इसको ट्रैक करेंगे कि ये कहाँ पहुंचा, कब तक पहुंचेगा। साथ ही यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपको यहाँ पे फिफ्टी रुपीज जो है उनका पेमेंट करना है और ये जो है जीएसटी वगैरह के साथ है आपके फिफ्टी रुपीज, कोई एक्स्ट्रा पेमेंट आपको नहीं करना है। और उसके बाद यहाँ पे आप I here भी करके जो आ रहा है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, यानी यहाँ पे कंटेंट्स देंगे और उसके बाद में यहाँ पे देखो मैं इसको ऊपर कर देता हूँ, यहाँ पे एक मेक पेमेंट करने के लिए बोला जा रहा है, आपको सिंपली मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा जहां से आपको फिफ्टी रुपीज का पेमेंट करना है। तो यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शंस मिलेंगे, यहीं पे आपको यूपीआई को सर्च कर लेना है, या तो आप यहाँ पे कर सकते हैं नेट बैंकिंग के थ्रू, आप यहाँ पे जो आपको ऑप्शन दिया गया है नेट बैंकिंग का वो है, वॉलेट से कर सकते हैं, कार्ड से कर सकते हैं अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड है तो, या फिर आप यूपीआई से कर सकते हैं गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से, या आप व्हाट्सएप से कर सकते हैं। तो मैं जैसे यूपीआई का एक बार बता देता हूँ, यहाँ पे आप फोन पे या भीम या पेटीएम किसी को भी ओपन कर लीजिए, मैं फोन पे को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे अपनी कोई भी एक यूपीआई आईडी डाल दीजिए, उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपली वेरीफाई पे क्लिक करना है, ये जो ग्रीन वाला आ रहा है, जैसे आप यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो मोबाइल है उसमें आपको अपने फोन पे को ओपन कर लेना है, पेमेंट कर देना है और यहां से आपका ये सक्सेसफुली जो है हो जाएगा। और उसके बाद जो एसआरएन नंबर आपको मिला है उससे आप इसको ट्रैक कर सकते हैं। वो ट्रैक कैसे करना है वो बता देता हूं। वापस से आपको पहली वाली ही वेबसाइट पे आना है और यहीं पे आपको मिल जाता है check Aadhaar PVC card status, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको वापस से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल जब आप करेंगे तो यहां से आपको यही ऑप्शन मिलेगा और check Aadhaar PVC card order status का, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। एसआरएन नंबर डालना है जो हमने कॉपी किया था और यहां से आपको अपना कैप्चा फिल करना है, उसके बाद सबमिट कर देना है। तो यहां से आप ये पता लगा पाएंगे कि आपका जो Aadhar card है, जो पीवीसी आधार आप ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं, वो कहां तक पहुंचा है और कब आपके पास पहुंचेगा।
सो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। इसी तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटे का बटन भी जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।